हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों, जैसा कि आप ntpc के अंदर अभी देख पा रहे हैं, यहाँ पे second DV list, third DV list बुलाया जा रहा है लेवल 6 का। और ऐसे ही आउटरीच कैंप में ये जवाब आया हुआ था कि जब तक लेवल 6 का रिजल्ट को डिक्लेयर नहीं किया जाता तब तक कि लेवल 5 का रिजल्ट को डिक्लेयर नहीं किया जाएगा। तो दोस्तों, अगर इस तरह से लेवल 6 का सेकेंड डीवी, थर्ड डीवी आते रहे और आप खुद सोच सकते हैं कि क्यों ना 10 डीवी आ जाए, यहाँ पे एक ना एक सीट खाली रह ही जाएगी। चाहे तो कोई फिर मेडिकल में अनफिट हो जाएंगे या फिर डीवी के लिए नहीं पहुँचेंगे, किसी कारणवश यहाँ पे एक सीट बार बार कुछ ना कुछ सीटें जो है वो यहाँ पे फुलफिल नहीं हो पाएगी। सो दोस्तों, यहाँ पे एक ट्विटर कैंपेन ज़रूर करनी चाहिए हम लोगों को, ताकि एक बार जो है वो रिजल्ट में ये जो बार बार चल रही है सेकेंड डीवी, थर्ड डीवी, इससे छुटकारा पाया जा सके। और साथ में 1:1 में ना बुला करके दोस्तों 1:10 में बुलाया जाए, मीन्स 100 सीटों पे 110 कैंडिडेट को बुलाया जाए। तो दोस्तों, अगर इस तरह से होता है तो ये जो second DV, third DV, fourth DV का जो झंझट है वो ख़त्म हो जाएगा और एक साथ सभी लोगों का यहाँ पे रिजल्ट को पब्लिश कर दिया जाएगा। ऐसा ही दोस्तों एसएससी के अंदर भी होती है। एसएससी में कई सारी वैकेंसीज है, जीडी का हो गया, एमटीएस हो गया, सीएचएसएल हो गया, सीजीएल हो गया, सारे में तो ऐसा ही होता है। ऐसा तो नहीं कि 1:1 के अंदर बुलाया जाता है। हाँ, ये रहा वेटिंग लिस्ट का प्रावधान। तो भाई वेटिंग लिस्ट अगर कोई दूसरे खाली करेंगे, कोई दूसरे पहुंच नहीं पाएंगे, तब जो है वो यहाँ पे दूसरे कैंडिडेट को मौका मिल सकता है। लेकिन इसका ये मतलब तो नहीं जो वेटिंग लिस्ट वाले कैंडिडेट है वो जा कर के पटरी उखाड़ लेंगे, ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं है। हमें दोस्तों शांतिपूर्ण धरना प्रदर्शन करनी है ट्विटर कैंपेन के माध्यम से और बिल्कुल भी अपनी शांति को भंग नहीं करनी है। कोई भी हमें रेलवे को नहीं नुकसान पहुंचानी, क्योंकि वो हमारी खुद की संपत्ति है। कोई यहाँ पे किसी नेताओं की संपत्ति नहीं, वो हमारी खुद की संपत्ति है, उसकी सवारी हम खुद भी करते हैं। तो दोस्तों, ईमानदारी पूर्वक हमें जो है वो शांतिपूर्ण धरना प्रदर्शन करके ये एक अपनी बात मनवानी पड़ेगी और लेवल 5 का रिजल्ट जो है वो जल्द से जल्द डिक्लेयर करवाना पड़ेगा। क्योंकि दोस्तों, आप भले ही अभी कुछ दिन पहले यहाँ पे आपने देखा होगा कि मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे का एक सर्कुलर आया हुआ था जिसमें ये बताया गया था कि भाई ntpc की भर्ती हो या फिर ग्रुप डी की भर्ती, अप्रैल 2023 तक आपको ज्वाइनिंग मिल जाएगी। लेकिन दोस्तों, जब आपको ये बात भली भांति याद होगा कि जब एक बार आंदोलन किया गया था CBT 1 का रिजल्ट के रिगार्डिंग, जिसमें 20 गुना रिजल्ट ना दे करके दोस्तों 7-8 गुना के आसपास रिजल्ट दिया गया था। मतलब यूनिकनेस ऑफ कैंडिडेट नहीं था, एक ही कैंडिडेट का रोल नंबर लेवल 2, 3, 4, 5, 6 में रिपीट हुआ था। तो वहाँ पे जब बड़ा आंदोलन हुआ था दोस्तों, रेलवे तक जलाई गई थी, तो उसमें यहाँ पे आपने देखा था कुछ दिनों के भीतर जो नोटिस आया हुआ था उसमें ग्रुप डी का जो एग्ज़ाम था दोस्तों उसको 2 फेजों में यहाँ पे कंडक्ट करवाने की मांग की गई थी।
दोस्तों आप समझ सकते हैं कि ग्रुप डी जैसे एग्जाम में भी यहाँ पे दो फेजेस मीन्स दो CBT, CBT 1 अथवा CBT 2। तो कभी कभी ऐसा महसूस होता है कि जानबूझ के यहाँ पे जो है वो भर्ती प्रक्रिया को टालने के प्रयास की जा रही है और इसको 2024 तक खींचने के प्रयास की जा रही है। दोस्तों जैसा कि आपको पता है 2024 में मई जून के आसपास जो है वो आपका इलेक्शन होने वाला है, आम चुनाव होने वाला है। और यदि आपको ये भी याद होना चाहिए दोस्तों कि जब आपने फॉर्म भरा था 2019 के अंदर, उससे 2-3 महीने के बाद अप्रॉक्स में मई जून में ही आपका इलेक्शन हुआ था और ये वैकेंसीज आपको देखने को मिली थी फरवरी मार्च के आसपास ntpc और ग्रुप डी की। तो दोस्तों आप समझ सकते हो ना कि जस्ट वैकेंसी आपका जो रिलीज़ हुआ था वो जस्ट आपका जो है चुनाव से पहले हुआ था और चुनाव से पहले पहले ही आपका रिजल्ट भी यहाँ पे जो ALP technician का आया हुआ था और साथ में ग्रुप डी 2018 वालों का आया था। तो जानबूझ के ये लोग जो है वो चाहते हैं कि भाई 2024 तक इसे खींचा जा सके और 2024 में फिर से आपको निश्चित तौर पे रिक्रूटमेंट देखने को मिलेगी। ALP technician भारी मात्रा में देखने को मिलेगी, ग्रुप डी फिर से आपको देखने को मिलेगा। हालांकि ntpc आपको देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन ग्रुप डी और ALP technician निश्चित तौर पे आपको देखने को मिलेगा। साथ में RPF के अंदर SI की वैकेंसी और ट्रेड्समैन और साथ में कांस्टेबल की वैकेंसी देखने को मिलेगी। तो यहाँ पे ये लोग चाहते हैं कि भाई 2024 तक किसी तरह से खींचा जा सके। 24 में जनवरी फरवरी के अंदर ये जो ntpc का 35,000 है और साथ में ग्रुप डी का 1 लाख के आसपास है, इसको भर्ती कंप्लीट करवा दिया जाए और फिर से यहाँ पे 24 में एक नया रिक्रूटमेंट निकाला जाए रेलवे के अंदर, जिसमें करीबन 1 से 1.5 लाख पद होंगे ग्रुप डी वालों का और साथ में यहाँ पे ALP technician वालों का, ताकि सरकार के यहाँ पे जितने भी कैंडिडेट हैं, जितने भी युवा हैं, उनके नज़र में आ सके कि भाई हाँ यहाँ पे सरकार हमारे लिए कुछ कर रही है, ताकि उनको फिर वोट मिल सके। और यही प्रक्रिया जो है 2019 के अंदर भी अपनाई गई थी कि हाँ भाई यहाँ पे ग्रुप डी के अंदर अथवा ALP technician के अंदर इतने भारी मात्रा में लोगों को 60-60 हज़ार लगभग 1,20,000 के आसपास जॉब मिली और फिर से यहाँ पे नया रिक्रूटमेंट 1,35,000 के आसपास निकाला गया है, ताकि कैंडिडेट का जो ध्यान है वो लोग आकर्षित अपनी ओर कर सके, हाँ कि ये गवर्नमेंट जो है वो अच्छे से कार्य कर रही है। देखिए यहाँ पे मैं बीजेपी गवर्नमेंट के खिलाफ नहीं हूँ कि भाई ये गलत कर रहे हैं, अपनी जगह पे सही कर रहे हैं। कहीं ना कहीं भारत का जो इमेज है वो इंटरनेशनल लेवल पे ठीक ठाक हुआ है इनके कार्यकाल में। लेकिन दोस्तों यहाँ पे भर्ती प्रक्रिया के रिगार्डिंग इतनी लेट की जानी ये अच्छी बात नहीं है, क्योंकि देखिए यार क्यों 2019 से लोग प्रयास कर रहे हैं और एक ही एग्ज़ाम में लगे हुए हैं, तो कहीं ना कहीं जल्द से जल्द अब सब कुछ हो गया है तो कंप्लीट करवानी चाहिए। और दोस्तों कहीं ना कहीं अगर 1:10 में यानी 100 सीटों पे 110 कैंडिडेट को बुलाया जाता है तो कोई वेटिंग लिस्ट का प्रावधान भी नहीं हो पाएगा, इतने कैंडिडेट पहुंच भी जाएंगे, थोड़ा सा कट ऑफ डिक्रीज भी रहेगा और यहाँ पे एक बार में ही सारा कुछ जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। जितने कैंडिडेट को वो बुलाएंगे उसमें से कुछ कैंडिडेट नहीं आ पाएंगे, कुछ कैंडिडेट मेडिकली अनफिट हो जाएंगे। तो दोस्तों उनको पर सीट जितना भी सीट है उतना सीट उनको निश्चित तौर पे फुलफिल हो जाएगा और जो है वो एडिशनल डीवी का झंझट ही समाप्त हो जाएगा। और फिर एडिशनल डीवी का झंझट समाप्त हो जाएगा दोस्तों, तो फिर लेवल 5 का रिजल्ट भी जल्द से जल्द पब्लिश किया जाएगा। देखिए, ये उनका कहना बिल्कुल भी उचित है और इससे हम लोग भी सहमत है कि भाई हाँ, पहले लेवल 6 का रिजल्ट जारी करो, फिर लेवल 5 का, फिर लेवल 4 का और फिर 3 का और फिर 2 का। लेकिन इसके लिए भाई इतना लेट करना कि भाई 1:1 में बुलाओ, फिर एडिशनल डीवी निकालो, फिर एडिशनल डीवी निकालो, तो ये काफ़ी गलत हो रहा है दोस्तों। ये ठीक है बिल्कुल कि हाँ, लेवल वाइज रिजल्ट जारी किया जाएगा तो इसका फ़ायदा होगा कहीं ना कहीं, जो नीचे वाले लेवल होंगे लेवल 2 3 इनके लिए तो फ़ायदा होगा ही होगा, क्योंकि यहाँ पे ऑटोमेटिकली नीचे वाले लेवल के लिए कट ऑफ जो है वो डिक्रीज़ कर जाएगा। लेकिन दोस्तों ये एडिशनल जो डीवी का सिस्टम है इसको समाप्त कर दिया जाना चाहिए और 1:10 के अंदर बुलाया जाना चाहिए, ताकि एक बार में ही सारा का सारा सीट जो है वो फुलफिल हो सके। और इतना लंबा जो प्रक्रिया चल रहा है, जो जानबूझ के टालने की प्रयास की जा रही है दोस्तों, इससे जो है वो छुटकारा मिल सके। तो दोस्तों एक सभी टीचर्स को मिलकर के यहाँ पे आप लोगों के सहयोग से एक ट्विटर कैंपेन, वो भी शांतिपूर्ण तरीके से दोस्तों, बिल्कुल भी कोई तरीका का यहाँ पे धरना प्रदर्शन नहीं करना है, कोई भी तरीका का यहाँ पे बाहर में जा कर के कोई भी रेलवे अपनी संपत्ति को नुकसान नहीं करनी है। बस यहाँ पे ट्विटर कैंपेन के माध्यम से अपनी बातों को रखने का प्रयास करना है ताकि बहरे कानों को सुनाया जा सके और जल्द से जल्द यहाँ पे रिजल्ट को पब्लिश कराया जा सके। दोस्तों हमारी दो प्रमुख मांग होनी चाहिए, एक आपका लेवल 5 का रिजल्ट जल्द से जल्द डिक्लेयर किया जा सके और यहाँ पे जो ये एडिशनल डीवी का सिस्टम है इससे छुटकारा पाया जा सके, मतलब कैंडिडेट को यहाँ पे 1:1.10 में बुलाया जा सके ताकि सारा सीट जो है वो एक बार फुलफिल हो सके। बाकी दोस्तों आप लोग थोड़ा सा अपना भी विचार रखें और एक डेट को जल्द से जल्द फिक्स किया जा सके कि भाई किस डेट को यहाँ पे ट्विटर कैंपेन करनी चाहिए, ताकि सारे टीचर्स और सारे कैंडिडेट्स एकजुट हो सके और इस मांग को यहाँ पे तेज़ी से रख सके। लेकिन फिर भी मैं एक बार कहना चाहूँगा दोस्तों कि एकदम शांतिपूर्ण प्रदर्शन करना है, कोई भी यहाँ पे अपनी संपत्ति को नुकसान नहीं पहुँचानी है। रेलवे हमारी ही संपत्ति है, पिछला बार की जैसा नहीं कि यार कि रेलवे के पटरी उखाड़ दो, रेलवे को जला दो, ये सब गलत है पूरी तरीक़ा से। कोई भी तरीक़ा से यहाँ पे हिंसात्मक आंदोलन नहीं करना है हमें शांतिपूर्ण और शांतिपूर्ण तरीके से, शांतिप्रिय तरीके से जो है वो अपना मांग को यहाँ पे रखना है। दोस्तों कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें कब तक ये डेट को फिक्स की जानी चाहिए और कब जो है ये हमें आंदोलन करनी चाहिए। मिलते हैं साथियों अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।